नमस्कार मित्रों, आज मैं आपसे एक ऐसे vashikaran प्रयोग की चर्चा करूंगा जो सबसे शक्तिशाली vashikaran प्रयोगों में से एक है। इस प्रयोग को मैंने अपने तंत्र शोध के इतने सालों के अनुभव में कभी निष्फल होते हुए नहीं पाया है। इस प्रयोग की जानकारी आपको कहीं और से प्राप्त नहीं हो सकेगी, क्योंकि इस प्रयोग को मुझे बंगाल के मां तारापीठ के एक तांत्रिक द्वारा मिला है। तो चलिए और विलंब ना करके हम इस प्रयोग की विधि को जान लेते हैं। सबसे पहले मैं ये बता दूं कि ये प्रयोग स्त्री या पुरुष कोई भी कर सकता है। इस प्रयोग को किसी भी कृष्ण पक्ष की शनिवार या कोई अमावस्या की रात्रि 10 से 2 के मध्य ही करनी है। इस प्रयोग को करने से पहले आपको स्नान करना है, लेकिन स्नान करने की एक विशेष विधि है। जिस पानी से आप नहाएंगे उस पानी में यदि आप पुरुष हैं तो ढाक या पलाश के पुष्प, और यदि आप स्त्री हैं तो गुलाब के पुष्प डाल दें। इसके बाद आप इसी पुष्प वाले जल से ही स्नान करें। स्नान करने के पश्चात एक छोटे से कटोरे में थोड़ा सा कामिया सिंदूर या लाल चंदन का पाउडर भर लें। अब बिना किसी से कुछ कहे उस सिंदूर वाले कटोरे को लेकर आप किसी ऐसे पीपल वृक्ष के पास चले जाएं जो बिल्कुल सुनसान या निस्तब्ध जगह पर स्थित हो। ऐसा इसलिए क्योंकि सुनसान जगह पर जो पीपल वृक्ष होते हैं उनमें कुछ अलौकिक शक्तियों का वास होता है और वही शक्तियां इस vashikaran प्रयोग को सफल बनाती हैं। ऐसा सुनसान पीपल का वृक्ष अक्सर किसी तालाब की घाटी, नदी का तट या वन में पाया जाता है। यदि कोई पीपल का पेड़ किसी श्मशान घाट के पास स्थित हो, खासकर किसी पुराने श्मशान घाट के पास जिसका प्रयोग ना होता हो, और यदि आप इस पीपल वृक्ष के पास जाके ये साधना करने में सक्षम हैं, तब तो आप यदि स्त्री हैं तो साक्षात इंद्र को और यदि पुरुष हैं तो साक्षात उर्वशी को भी अपने वश में कर लेंगे। तो इस प्रकार के किसी पीपल वृक्ष के पास आप जाएं, वहां पहुंचकर दक्षिण की ओर मुख करके अपने अभिलाषित स्त्री या पुरुष का नाम 7 बार उच्चारण करें। इसके पश्चात उस सिंदूर वाले कटोरे को पीपल वृक्ष के नीचे रख दें और वापस चले आएं। ध्यान रहे कि पीछे मुड़ के नहीं देखना है। अब अगले दिन आप स्वयं इसके चमत्कारी प्रभावों से आश्चर्यचकित हो जाएंगे। स्मरण रहे, इस प्रयोग को केवल सच्चा प्रेम पाने हेतु ही इस्तेमाल करें। भोग विलास की भावना से की जाने वाली प्रयोग नुकसानदेह हो सकता है। दर्शकों, यदि आपको इस प्रयोग को करने में किसी प्रकार का भय हो तो आप प्रयोग वाले दिन आगे बताए गए महाकाली मंत्र को 7 बार जप कर 3 बार ताली मारे। इससे आपकी हर प्रकार से रक्षा होगी। तो मां काली का साबर रक्षा मंत्र इस प्रकार से है।
ओम Kali Kali Mahakali, Inder ki beti Brahma ki sali, ud baithi pipal ki dali, Dono hath bajave tali, Jahan jai vajra ki tali, Vahan na aave dushman hali. Duhai kamro kamakhya naina yogni ki, Ishwar mahadev gora parvti ki, Duhai veer masan ki। तो ये था दोस्तों एक परम गोपनीय और अद्भुत vashikaran प्रयोग। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो कृपया इसे लाइक और शेयर करें ताकि ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे और वह इनका लाभ उठा सके। आज के लिए इतना ही। ॐ नमः शिवाय।